पोडियम से फुटपाथ तक और फुटपाथ से सुप्रीम कोर्ट तक, ये है लड़ाई चल रही है इस वक्त पहलवानों की। और यहाँ पर आज सुप्रीम कोर्ट से में जो कुछ हुआ और जो शुक्रवार मुकर्रर किया गया है और उसमें पुलिस को नोटिस दिया गया है, उस पर यहाँ पर चर्चा के लिए मेरे साथ बजरंग पूनिया हैं, vineshphogat हैं, संगीता फोगट हैं। विनेश, सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि कितनी राहत है आपको इस फैसले के बाद?
देखिए, अभी सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करते हैं हम, जो उन्होंने अपने संज्ञान में ये चीज़ ली है, और बाकी हमें न्यायालय पे पूरा भरोसा है कि हमें न्याय मिलेगा।
जो आपने एक बहुत बड़ा आरोप लगा, लगाया है, बहुत बड़ा, कि जो महिलाओं ने, जो सात महिलाओं ने जो शिकायतें दर्ज की हैं, उनके खिलाफ भी जो है तरह तरह के उनको धमकाने की कोशिश की गई है और उनको फुसलाने की, मतलब पैसा देकर खरीदने की भी कोशिश की गई है कि आप अपनी शिकायत वापस लें।
बिल्कुल, और उसमें जो महावीर बिश्नोई हैं, कोच हैं, जो उनके फादर को कॉल करके बोल रहे हैं, उस लड़की का जो आधार कार्ड वो सोशल मीडिया पे डाल दिया कि इस लड़की को ढूंढिए कौन है। और जो सेक्रेटरी है हरियाणा का
राकेश।
राकेश, जो अभी फर्जी सेक्रेटरी बना रखे हैं, वो वो है जो उसके कोच को, लड़की के कोच को कि तेरे पास ट्रेनिंग करती है, हमें मिलवाई, ऊपर से तोमर जी का ऑर्डर आया है हमारे पास कि इस लड़की को ढूंढिए, पैसे से धमका के, डरा के, कैसे भी करके इनको पीछे हटाइए। तो ये अब अगर किसी भी खिलाड़ी के साथ मिस हैपनिंग होती है तो इसके जिम्मेदार कौन होगी? दिल्ली पुलिस। कॉन्फिडेंसली नाम थे वो।
हम तो मास्क लगा के ले गए थे बच्चियों को भी, बच्चियों को मास्क वास्क लगा के सब वहाँ गए थे, किसी में फोटो नहीं आया। और वहाँ पे अब जो सार्वजनिक करा जा रहा है उस बच्ची का नाम से नहीं, नाम नाम पता था, उसका आधार निकाला है कैसे, और आधार किया है लोगों ने ग्रुप में भाई इसका पता करो ये कौन सी लड़की है, ताकि इसके पास पहुँच के इसको तोड़ा जाए जो नाबालिग लड़की है।
बबीता फोगट के बयान से भी एक हंगामा मचा है और उसमें ये बात सामने आती है कि जो कमेटी है, ओवरसाइट कमेटी, उसमें भी आपसी मतभेद थे, वो भी एक कारण हो सकते हैं। बहुत अनफॉर्चुनेट लगा जब उनका ये बयान सामने आया।
जी बिल्कुल, बबीता सामने आके बोल रही है, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे खुद प्रधानमंत्री जी ने और गृह मंत्री जी ने देखना चाहिए कि खिलाड़ी सच के लिए लड़ रहे थे, और सारी कमेटी मंत्रालय के दबाव में काम कर रही है, उसमें दोनों में अध्यक्ष मैरी कॉम ही है। और मुझे नहीं लगता कि अभी खिलाड़ियों के साथ न्याय की तरफ चल रहे हैं वो, क्योंकि वो वही काम कर रहे हैं जो उनको मंत्रालय, खेल मंत्रालय जो उनको आदेश और निर्देश दे रहे हैं।
बबीता फोगट ने जो जो कहा है, मैं चाहूँगा कि ज़रा आप हमारे श्रोताओं को भी बताएं।
देखिए, वो उसने न्यूज़ में डाल रखा है कि भाई मुझे रिपोर्ट नहीं पढ़ाई गई है, मैं रिपोर्ट पढ़ रही थी, मेरे हाथ से छीन लिया गया, जो साई की अधिकारी थी पहले, अभी रिटायर है, राधिका श्रीमन द्वारा, उनको बोला गया कि आप आप एक परिवार से हैं। तो इसका मतलब परिवार होगा तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि भाई आप सेक्सुअल हरासमेंट करेंगे किसी के साथ भी, या वो कुश्ती एक परिवार है, आप कुश्ती से काफ़ी दिन से जुड़ाव कर रहे हैं, आपको ही पता है सभी एक थाली में बैठ के खाते हैं। ये नहीं होता चाहे वो भाई मेरे गांव का है, एक अखाड़े में पता नहीं कहाँ कहाँ से बच्चे आते हैं, पाँच पाँच दस दस बच्चे इकट्ठे बैठ के खाना खाते हैं, तो वो परिवार से भी बढ़ के हो जाते हैं। तो कुश्ती में कोई सभी एक परिवार है, कोई एक ये नहीं कि भाई एक वो एक ही परिवार के हैं या भाई वो एक ही कम्युनिटी से है, वो ये चीज़ें Sports ख़त्म कर देता है। Sports में ये चीज़ें कभी भी नहीं होती। Sports एकता सिखाता है, अनुशासन सिखाता है। और वो व्यवस्था की बात करें, व्यवस्था तो उन्होंने कोई कोई रखी ही नहीं। कभी वो खुले मंच पे खिलाड़ी को थप्पड़ मार रहे हैं, कभी गाली दे रहे हैं। वो वो इतने सभ्य होते तो वो गाली देते मंच पे, उनको पता है लड़कियां भी यहाँ लड़के भी हैं यहाँ, उन पे क्या असर पड़ेगा। वो बच्चों को डरा धमका के वो तो अब तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
पहले एक कमेटी, फिर दूसरी कमेटी और अब एक ओवरसाइट कमेटी के बाद एक और कमेटी बनने जा रही है जो 45 दिनों में wfi के चुनाव कराएगी और wfi की गतिविधियां रोजमर्रा की चलाएंगी।
देखिए, हम कमेटी से एक एक जो कमेटी बनी थी, दो कमेटी बनी, उनसे तो हम थक चुके हैं। एक और कमेटी, इतनी कमेटी हमें नहीं चाहिए। अब जो भी होगा वो इंसाफ होगा, जो भी होगा न्याय होगा, जब यहीं बैठ के होगा और जैसे भी होगा वो आगे जो हमारे संगठित लोग हैं, जो हमारे बड़े कोचेज गुरु खलीफा हैं, वो बैठ के जो डिसीजन लेंगे वही मानना होगा।
तो ये थे bajrangpunia, इनका साफ तौर पर कहना था कि अब फैसला जो है वो आ, सुप्रीम कोर्ट पर उनको भरोसा है और जो भी वो फैसला करेंगे उसके लिए वो उनको तहे दिल से उसको स्वीकार करेंगे। आ, कैमरामैन अवधेश के साथ Manoj Joshi, India News.